हेलो फ्रेंड्स, आज की हमारी शॉर्ट स्टोरी है the_hack_driver, जो लिखी है sinclair_lewis ने। ये कहानी है ओलिवर लुटकिन्स नाम के एक पर्सन की, जो बहुत ही कनिंग मैन होता है और वो एक विटनेस भी है एक केस में, लेकिन कई बार रिक्वेस्ट करने पर भी वो अभी तक कोर्ट में अपियर नहीं होता है। जब भी कोई लॉयर जाता है तो उसको बेवकूफ़ बना के और वापस कर देता है। तो किस तरह से हम देखेंगे, यहाँ एक जो यंग लॉयर है वो उसको चीट करता है ओलिवर लुटकिन, और कैसे उसको मजाक बनाता है। तो शुरू करते हैं हम कहानी। Everything I will cover. So सबसे पहले कैरेक्टर्स हैं। नैरेटर जो एक यंग लॉयर है, बहुत ही भोला भाला इंसान है, जिसको जो ओलिवर लुटकिन है वो बेवकूफ़ बनाता है। और सेकंड कैरेक्टर है ओलिवर लुटकिन, बहुत ही डिसऑनेस्ट मैन है, सबको ट्रिक करके डिसीव करता रहता है और बहुत अच्छा स्टोरी टेलर भी है, तुरंत कहानियाँ बना लेता है। और जब नैरेटर आता है लॉयर, तब वो उसके सामने एक हैक ड्राइवर बन जाता है, कार ड्राइवर, और अपना नाम बिल मैग्नीशन बनाता है, बताता है, और उसी तरह से फिर उसको बेवकूफ़ बनाता है। तो शुरू करते हैं हम हमारी स्टार्टिंग से कहानी नैरेटर की जॉब से। नैरेटर ने अभी हाल में ही ग्रेजुएट किया है विद ऑनर्स लॉ में, और अभी जूनियर असिस्टेंट क्लर्क है एक लॉ फर्म में। और हालांकि उसकी इच्छा तो है कि वो प्रैक्टिस करे, लेकिन अभी फ़िलहाल उसको जो ड्यूटी है मिली है वो है समन्स को सर्व करने की, मतलब जो विटनेस रिक्वायर होते हैं कोर्ट केस में तो उनको समन देने जाने का। उसकी ड्रीम है प्रैक्टिस करने की लॉ, लेकिन फ़िलहाल तो सब वॉश्ड अप हो चुकी है। वो अपने काम को इससे खुश नहीं है, समन्स के जो काम है उससे खुश नहीं है, और उसको अभी केस भी नहीं मिल पा रहे हैं, जिस वजह से उसको लॉ की प्रैक्टिस भी नहीं मिल रही है। ये बहुत डिफ़िकल्ट और डेंजरस काम है, इसीलिए इस चीज़ से वो नफ़रत भी करता है। और वो आगे सोच रखा है उसने कि वो शायद आगे जब मौका मिलेगा तो वो लॉयर बनेगा। इस काम में क्या होता है, उसको as a cheap private detective की तरह डर्टी और शैडोई प्लेसेस पे जाना पड़ता है, और कई बार कुछ लोग उसको पीट भी देते हैं, इसी वजह से वो इस काम से चिढ़ता है और कई बार अपने होम टाउन में जाने की प्लान करता है। फिर क्या होता है, उसको एक और बार नया मौका मिलता है सर्व करने का समन। जहाँ वो रहता है वहाँ से 40 माइल्स दूर एक टाउन है जिसका नाम है न्यू मिलियन, वहाँ पर एक सर्व समन करना होता है।
और जो वो एक्सपेक्टेशंस लेके जाता है गांव की कि बहुत ही ब्यूटीफुल होते हैं, पीसफुल विलेजेस होते हैं, वो पूरी की पूरी जो उसकी एक्सपेक्टेशंस हैं वो सब चली जाती। क्यों कि वहाँ की स्ट्रीट्स जो हैं वो फुल ऑफ मड होती हैं, वुडन शॉप होती हैं और वो ब्राउनिश पेंटिंग्स, इस तरह से बड़ा ही अजीब सा माहौल वहाँ उसको देखने को मिलता है। जब वो वहाँ स्टेशन पे उतरता है तो इसको एक लॉयर मिल, मतलब एक पर्सन मिलता है, बहुत ही चीयरफुल पर्सन, और वो दिखने में लगभग चालीस साल का है, रेड फेस्ड है, चीयरफुल है, मिडल पार्ट मतलब बॉडी का थोड़ा थिक है कमर से, डर्टी है, कपड़े पहने हुए हैं फटे हुए, लेकिन फिर भी बहुत ज़्यादा चीयरफुल है और बहुत खुश होता है। और वो होता है हैक ड्राइवर, और बताता है वो कि अपना पर्पस वहाँ आने का कि किस तरह से वह ओलिवर लुटकिन से उसको सर्व करने आया है समन। हैक ड्राइवर उसको बताता है कि उसको कैच करना तो बहुत ही मुश्किल है, वह हमेशा कोई ना कोई काम में एंगेज रहता है और सबसे पैसे वैसे उधार रखे हैं, कभी किसी को रिटर्न नहीं करता है। उस वो खुद, खुद कहता है कि मेरे खुद उसने फिफ्टी सेंट जो पोकर में जीते थे वो भी वापस नहीं किए हैं। और कुछ हद तक वो लुटकिंस की डिसऑनेस्टी की तारीफ़ें बहुत करता है और इतना अच्छा चीयरफुल होता है कि जो लॉयर है उस पर ट्रस्ट करने लगता है और वो उसको हायर करता है लॉयर जो होता है पर्सन हैक ड्राइवर को, और उसको कहता है, मतलब वो दोनों आपस में बात करते हैं तो टू आवर्स जो है का, सॉरी टू डॉलर्स एक आवर का उस हिसाब से नेगोशिएशन होता है कि वो पे करेगा। जब तो उसके बाद में वो इंजॉय करता है किस तरह से ड्राइवर की, हैक ड्राइवर की कंपनी हम देखेंगे। तो हैक ड्राइवर खुद ही कहता है कि उसने हाफ एन आवर पहले ही उसको देखा था लुटकिंस को। फिर वो बताता है शायद वो फ्रिज की शॉप पे गया होगा पोकर खेलने के लिए, और वो फ्रिज की दु-, दुकान पे जाते हैं, वहाँ शॉप पे जाते हैं, और वो हैक ड्राइवर उसको कहता है कि भाई आप मत जाना क्योंकि आपकी बात सुन के शायद वो जवाब ना दें लोग यहाँ, मैं खुद बात कर लूँगा। और वो पूछता है जाके उस पर से दुकान पे कि आपने लुटकिन को देखा है? तो वो बोलता है नहीं, अभी यहाँ से कुछ ही देर पहले ही गया है। और बोले मैं खुद उससे थर्टी डॉलर ओ कहता, ओ करता हूँ, ये फ्रिज ने उसको कहा।
और ये सब चीज़ें देख रहा था हैक ड्राइवर किस तरह से मदद कर रहा है, तो उसको लगता है कि विलेजर्स जो हैं वो बहुत मदद करते हैं, हेल्पफुल होते हैं। फिर वो कहता है चलो ठीक है, अब हम चलते हैं गुस्ताव की बार्बर शॉप पे, क्योंकि वो फ्रिज बता देता है कि वो शायद वहाँ गया होगा। वो देखता है और फिर अपना नाम भी बताता है उसको। हैक ड्राइवर का नाम होता है Bill Magnuson, fancy carting and hacking. तो गुस्ताव की बार्बर शॉप पे जाता है, पर वहाँ पे वो कहता है कि वो शायद ग्रेज की शॉप पे गया हुआ है सेविंग के लिए। तो वहाँ से फिर वो वहाँ जाता है ग्रे की शॉप पे। पता चलता है कि वहाँ पर भी वो पाँच मिनट पहले ही गया है। उसके बाद में ग्रे की शॉप के बाद में पूल रूम और भी अलग-अलग जगहों पर जाते हैं, लेकिन वो हर बार थोड़ा लेट ही पहुँचते हैं ड्राइवर और नैरेटर। तभी उनके लंच का टाइम होता है, तो लॉयर कहता है उसको, नैरेटर मतलब जो है हैक ड्राइवर को, कि चलो मैं तुम्हारे लिए भी लंच ले लेता हूँ रेस्टोरेंट से। तो बोलता है क्यों लंच, रेस्टोरेंट से लंच लेना, अक्सर खाना ख़राब होता है, आप मेरे घर चलिए, मेरी वाइफ आपके लिए एक हैवी हेल्दी फूड बना देगी और वो भी सिर्फ हाफ डॉलर से ज़्यादा नहीं लेगी। फिर वो लेके वहाँ से लंच जो है वो जाते हैं और वेड्स हिल पे जाके वहाँ पर लंच करते हैं, अच्छा व्यू को देखते हैं। इस तरह से बहुत सारी आ, मतलब वो एक व्यू हैक ड्राइवर की कंपनी को एंजॉय करता है नैरेटर। फिर वो बताता भी है उसको कि किस तरह से कि किस तरह से मतलब कि वहाँ के टाउन के लोग हैं और बहुत सारी चीज़ें वहाँ के बारे में बताता है। हालांकि अभी तक लुटकिन नहीं मिलता है, लेकिन लॉयर जो है बहुत ज़्यादा इम्प्रेस होता है उसकी विजडम से हैक ड्राइवर की, और वो हर चीज़ न्यू मिलियन के बारे में बताता है, वहाँ के लोगों की, वहाँ के लोगों की हैबिट्स के बारे में। और इतना इन्फ्लुएंस हो जाता है ये सब सुन के नैरेटर कि वो खुद प्लान करता है कि सेटल डाउन हो जाएगा विलेज में। और इस तरह से ही फिर वो कहता है उसकी माँ के यहाँ विजिट कर लेते हैं, क्योंकि शायद वो माँ जो है उसके यहाँ वो चला गया होगा। वो रहती हैं थ्री माइल्स नॉर्थ में। और नैरेटर है जो बिल मैग्नूसन, उसको बोलता है कि वो बहुत ही टेरर है, मतलब एक बार मैं गया था तो मेरी तो खाल खींच ली होती इस तरह से। उसकी माँ का डिस्क्रिप्शन बताते हुए कहता है कि वो नाइन फीट टॉल है और फोर फीट थिक हैं और इतनी तेज़ है जैसे कैट। इसके अलावा वो भाग भी सकती हैं। जब वो जाते हैं तो बिल मैग्नूसन बताता है सब कुछ, तो वो क्या करते हैं, एक आयरन लेके उनको जलाने के लिए, उन दोनों को जलाने के लिए पीछे भागती हैं। तो बिल कहता है कि भाई यहाँ से भागो, नहीं तो ये और जो औरत है मतलब कि उसकी माँ, वो उनको जला देगी। ये सब होने के बाद <clears throat> फेल हो जाता है नैरेटर और वो वापस आ जाता है सिटी। हालांकि उसको पता है कि इस काम से उसके जो चीफ हैं बहुत ज़्यादा गुस्सा होते हैं, क्योंकि उनको ज़रूरत होती है लुटकिन्स की, इंपॉर्टेंट विटनेस है केस में नेक्स्ट डे। तो फिर से उसको नेक्स्ट डे एक पर्सन के साथ भेज दिया जाता है, उस पर्सन को जिसने लुटकिन्स के साथ काम किया होता है, जिससे वो सही से ढूंढ सके। सो, जब वो पहुंचते हैं दोबारा रेलवे स्टेशन पे तो वो देखता है लॉयर कि कैसे हैक ड्राइवर आज उसी जो टाइग्रेस जिसको बोला था लुटकिन की माँ, आज वो दोनों लोग लड़ नहीं रहे हैं और मस्ती से बातचीत कर रहे हैं। तब ड्राइवर जो लॉयर होता है वो कहता है उसके साथी को, जो कंपेनियन आया होता है, कि वो पर्सन है जिसने मेरी मदद की थी लुटकिन को ढूंढवाने में। तो वो कहता है हाँ क्यों नहीं की होगी, वो जो ड्राइवर है वो लुटकिन खुद है। और जब ये चीज़ सुनता है लॉयर जो खुद ही नैरेटर है, तो वो शौक रह जाता है। फिर वो जाके सर्व करता है समन, लेकिन उसको उस समय बहुत ज़्यादा एम्बेरसमेंट फील हो रहा था, बहुत अनहैप्पी था। आ, तभी लुटकिन्स समन तो लेता है पर साथ में रिक्वेस्ट करता है कि कल की जो इंसिडेंट था वो सबने देखा था सिवाय मेरे नेबर्स के। तो वो कहता है कि वो लोग आपसे मिलना चाहते हैं, तो क्यों ना आप कॉफ़ी के लिए उनके घर पे चलें। और यहाँ पर ये स्टोरी ख़त्म होती है। किस तरह से लॉयर जो है वो बेवकूफ़ बनता है, ओलिवर लुटकिन उसको मूर्ख बनाता रहता है। ये है कहानी हैक ड्राइवर की। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। Thanks for watching this video. अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें और कोई भी डाउट है या कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you so much.